हलो प्यारे बच्चों वेलकम है आप सभी का आज के स्वीडियो में और बहुत ही इंपॉर्टेंट नीउज हम आपके लिए लेकर आ हैं बिहार विद्याले परिच्छा समीती के द्वारा दसवी और वारवी का कॉपी जो है वो मुल्यांकन होना सुरू हो चुका है चेक होना बेट करें हम आपको बताएंगे कि रिजल्ट का बाएगा और साथी साथ कि जान दीजे कि कैसा आएगा आपका रिजल्ट इसके उपर भी डिसकस करेंगे लेकिन सबसे बड़ी बात कि भाई ये पांच प्रमुक कारण क्या है जो एक कमजोर छात्र या नॉर्मली जिसका ए पिर भी उसको मन चाहा जो है मार्क्स नहीं मिल पाता है मन चाहा जो है वो अच्छे मार्क्स नहीं ला पाते तो यह पांच प्रमुख कारण क्या है जिसकी बजा से आपका नंबर बोड के एक्जाम में चाहे वो बच्चा 10th का स्टूडेंट हो या 12th का स्टूडेंट हो अग कोपी में आप चाहे कितना भी लिख लो और नंबर कटेगा ही कटेगा इसमें कोई सक नहीं है और साधारंता मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे बहुत सरे का और सुतन बच्चे जो है इस चीज में गलती करते हैं तो देख लीजे कि वो गलती क्या है जो आपके लिए बहुत important है तो जैसा कि screen के उपर हमने लिख दिया है कि भाई वो 5 प्रमुख कारण कौन कौन सा है जिसके कारण बच्चों के ठीक है बच्चों के marks कटते हैं final vote के exam में पहला कारण ठीक है ठीक है ठीक है पहला कारण भाई OMR seat 10th का exam हो 12th का exam हो OMR seat सबसे बच्चा क्या करता है कि बहुत चोटी वीडियो है और बहुत कुछ शिखाने की कोशिस करेंगे आपको आपकी गलतियों से रूबरू करवाएंगे कि आपने कहां गलती किया तो यह सब जो है यह गलत तरीका है OMR seat को भरने का अगर आपने बिलकुल अगर आपने बिलकुल इस तरह से OMR seat भरा होगा कि बिलकुल इस तरह से गोल गोल अगर आपने भरा होगा तो आपके नंबर नहीं कटेंगे तो आपको पता होगा कि अपने OMR seat किस तरह से भरा है और एक बात कि भाई हर चीज सही होना चाहिए वहाँ पर जो आपका section होता है ABCD जो आपका paper होता है वो भी सही होना चाहिए अगर वो है तो वहाँ तो resulti cancel हो जाएगा वो आपका pending में आ जाएगा ठीक है तो ये 5 प्रमु देकर अपने आपको संतुष्ट कर लिजी कि हाँ हमने सही विकल्प किया है उसके बाद जो प्रकिरिया है भरने का बिल्कुल जैसे मैंने इस तरह से भरा है ये भरिएगा तो पांच प्रमुख कारण में सबसे पहला कारण है भाई OMRC डिगर अपने सही से भरा है तो ठीक बरना लेने के देने पड़ जाएंगे और ये सबसे प्रमुख कारणों में से एक है भाई सबसे इंपोर्टेंट है OMRC जो साधारंता मैंने देखा है कि साधारंता सभी बच्चे इसके उपर गलती करते है आए दूसरी बात करते है कि दूसरा सबसे प्रमुख कारण क्या ह दूसरा सबसे प्रमुख कारण है कि बहुत सरे बच्चे क्या करते हैं कि लिखते हैं तो लिखते जाते हैं ठीक है आगे पीछे लेफ्ट राइट कुछ नहीं देखना बस लिखरे तो लिखरे सबसे बड़ी चीज है भाई चौथाई ठीक है सबसे बड़ी चीज क्या है च तो साधरंता बच्चे नहीं छोड़तें जैसे मान कर चलिए कि ये आपका page है ठीक है तो कहा गया है कि एक बटे चार बाग प्रतीशत में कहिये तो 25 प्रतीशत एरिया जो है इधर से आपको शोड़ को जोड़ कर लिखना होता है अर ये एक अच्छी आदत है एक बेह तरीन ठीक है तो ये सबसे प्रमुक कारण है भाई चोथाई छोड़कर बच्चे जो है नहीं लिख पाते हैं या भूल जाते हैं अमान लीजे कि इस तरह से आपका दिया हुआ है अच्छा अगर आपको 12 के लिए लाई पढ़ना 11 के लिए तो बैच शुरू हो चुका है लिंक करते हैं यह आपको छोड़कर लिखना होता है अगर आप इस चीज़ को छोड़कर नहीं लिखते हैं तो यकीनन मानिए कि आपके माक्स बूट के एक्जाम में कटेंगे जहां पांच नंबर का कोशन है आपको 3, 2, 4 देकर संतुष्ट कराया जाएगा अगर आपने यह काम क करा है तो 5 में 5 मिलेगा आइए तीसरी बात कि तीसरी सबसे प्रमुख कारण क्या है जिस कारण से आपके आपका जो रिजल्ट है वो कम माक्स में आता है और तीसरा है देखें बहुत सारे बच्चे क्या करते है पहले मैं यहां पर हेडिंग देता हूं नंबरिंग ठीक है अब इसको समझे कि यह है क्या वट इस ठीक है यह है क्या नंबरिंग क्या है जैसे मान लीजे कि आपको एक नंबर ला कोशन आ रहा है दो नंबर वला आ रहा है तीन नंबर वला आ रहा है पांच नंबर वला आ रहा है और दस नंबर वला रहा है और मान लीजे कि 12 और 15 नं आठ का दे रहे हो और फिर यहां तीन घुसा रहे हो फिर यहां चार घुसा रहे हो और यहां साथ घुसा रहे हो और फिर आपने यहां दस और माल दीजे कि यहां पंदरा और माल दीजे की बीच में आपने चो माल दीजे कि यहां पर नहीं सोरी ठीक है अपने माल दीजे कि य 1 दिया 2 दिया और उसके बाद 5 दिया फिर आपने 3 दे दिया फिर 4 दिया तो जब आपको 25 दू दो के बाद जब आपको 35 आ रहा था तो पहले आपने पांच क्यों लिखा है हलाकि यह लगता है कि कहीं इधर उधर किया है यानि चोरी यह मैं नहीं बोल रहा हूं जो आपका कॉपी चेक करने वाला होगा उसके मन में इस तरह के विचार जो है वो उत्थपन होंगे तो वैसे में उसकी जो भावना है उसकी जो सोच है आपके प्रती कुछ और हो जाएगी और में जहां पाँच में पाँच देना चाहिए तो वहां चार देकर छोड़ देगा तीन देगर चोड़ देगा क्योंकि उसके मन में एक संकोच है आपने उसके अंदर जो है एक गलत सोच डाल दिया अपनी कॉपी को लेकर कि पता नहीं लगता है वच्चा चोरी किया है कि जब तो एक आ रहा था, दो आ रहा था, ठीक है भाई पाँच दिया कोई बात ने, पाँच दिने का मतब है कि तीन चार आपको नहीं आ रहा था, फिर आपने तीन और चार बाद में कैसे दे दिया, माल दीजी आपने साथ दिया, दस दिया, पंदरा दिया, और पंदरा के बाद फ जरूर संपर करिएगा लाइब क्लास से सुरू हो चुके 10th 11 12th की सब सब्जिक्ट के टीचर अवेलेबल है पूरी टीम हमने लॉंच कर दिया है यह इसके लिए पढ़ने के लिए बिल्कुल संपर करिएगा चलिए चौथी सबसे बड़ी बात कि भाई क्या है वो चौथी सब लिए आपने बहुत भेटरी नंग से लिखा अब मान कर चलो कि इस पेज में आपने यह जो वाट्स यूज किया है जो आपने लिखा है पूरा पेज ठीक है यह जो पेज आपने लिखा है यह मान लीजिए ठीक है कि गलती हो गया तो बहुत सारे बच्चे क्या करते है एक बताईए ये कौन सा तरीका है ये बहतरी चात्र का काटना क्या ये तरीका है मान लीजे चलो गलती होगे हम मान रहे हैं कि ये गलत चीज है तो आप ऐसे भी तो काट सकते हैं कि हाँ सर गलती होगे यानि सीधे सीधे कहेंगे कि जादा काट कूट जो है ये अच्छी बात नहीं है यानि आपको जादा काट कूट नहीं करना चाहिए वरना जो आपका कॉपी चेक कर रहा है उसके अंदर गलत विचार आपके मन में आएगा कि जिस इंसान को जिस बच्चे को अपने कॉपी की इज़त करनी नहीं आती है अपने चीजों को जो उसने अपने तरीके से बना है उसकी इज़त नहीं करनी आती है वो क्या जीवन मे result की बात करे, ठीक है, BACB result की बात करे, तो result आपको पता है कि 10th वालों का जो result है, वो April के starting में, वैसे तो बोला गया है, ठीक है, कि 12th का result, ऐसे देखे, confirm तो अभी भी confirm नहीं किया गया, लेकिन, कहा गया है कि 24 से 26 March के आसपास, ठीक है, 24 से 26 March के आसपास, जो है, वो 12th का result और 10th का कहा गया है, कि March के last में, ठीक है, March last या, first week of April, ठीक है, first week of April में आपका, ठीक है, यह आपका जो है, result आ सकता है, ठीक है, इसको सही से लिख देना, यानि यह ऐसा संभावित है, कि 24 से 24, और मुझे भी यही लग रहा है, कि जो संभावित है, वो होगा, 25 April 26, sorry, March तक 12 का result आएगा, और March के last, यानि अपरेल घुस्ते घुस्ते, 2, 4, 5 तारीक तक, आपका 10th का भी result आएगा, और हाँ, यह अनुमान है, कि आपका जो result है, वो good, better नहीं, आपका good होने वाला नहीं है, बेटर नहीं होने वाला है, रोते रह जाओगे, क्या होने वाला है, आएगा, you don't worry, ठीक है, यानि इस बार भी result बहुत अच्छा आएगा, देखिए, पांच भी सबसे बड़ी गलती, जो बच्चे साधारनता करते हैं, करते क्या है, कि मान लिजे कि यहां से लिखना, उसने उने शुरू किया, फिर ऐसे लिख रहे है, फिर ऐसे लिख रहे है ठीक है, यानि एक word हमारा होता है, उसको हम English में बोलते है paragraph, सुना ही होगा अपने, सुना ही होगा, कोई doubt की बात नहीं है, paragraph, paragraph का मत्तब क्या है, कि मान लिजे कुछ ऐसे करके अपने यहां जब शुरू आत की, मान लिजे कि कोई line यहां पे खत्म हो गया, तो paragraph का मत्तब यह जब यहां खत्म करते हैं, तो अगली line यहां से शुरू करें, फिर ऐसे करते चलिए, फिर ऐसे करते चलिए, मान लिजे कि एक line यहां से खत्म हो गया, तो आप यहां से सुरू करिए, इससे क्या होगा, कि जो आपका copy check करेगा, वो समझेगा कि हाँ बच्चा पढ़ने में लिए पढ़ेगा, और वो आपके माली जो कि आपने जितना लिखा है, वो आपको full marks देने की कोशिश करेगा, तो एक बहतरीन वीडियो मैंने आपके लिए बनाया, लाइक तो बनता है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो करिएगा, और हां हमने बहुत बहतरीन एप ल रहाने वाले एप के उपर, यूट्यूब पे तो continue चली रहा है, उसमें कोई डाउट की बात नहीं है, लेकिन इस बार एप के उपर fully live batches launch कर रहे हैं, पूरा live रहेगा with notebook, और बिल्कुल admission जारी हो चुका है 12th का, और 10th का भी, बिल्कुल भी सोचिए मत, तुरं तुरं पड़ोगे, उतने से भी कम फीस में हम आपको यहां पर पूरा एक साल live पढ़ाएंगे, और बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है, डिजिटल इंडिया के तहहता है, आपको एक बहतरीन मार्ग दर्शन यहां से मिलने वाला है, और मैं as a motivator रहूल सर आपको हमेशा motivate करता र हार नहीं होती, बिना कुछ की यह जैजैकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ओके एंड बेस्ट आफ लग फोर इस वीडियो